Welcome back friends, ये हमारी video number four class nine social science के लिए। और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं economics का chapter number four food security in India को। तो इस वीडियो इस चैप्टर में हमने समझना है कि Food Security किसे कहा जाता है और कौन-कौन से टर्म्स हैं जिनकी मदद से हम Food Security को और भी अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को, और इस चैप्टर के जो नोट्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे। और साथ ही में अगर प्रीवियस चैप्टर्स आपने नहीं देखे हैं तो पूरी जो Playlist है उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन आता है what is Food Security। Food Security किसे कहा जाता है? तो Food Security refers to availability, accessibility and affordability of food to all people at all time. यानी कि Food Security को हम यहाँ पे इसके थ्री यहाँ पे डायमेंशंस हैं, जिसमें आ जाता है availability of food, accessibility of food and affordability of food. अब यहाँ पे अवेलेबिलिटी का मतलब क्या है कि फूड अवेलेबल होना चाहिए। It means food production within country, यानी कि जो फूड हम प्रोड्यूस करते हैं वो विद इन कंट्री होना चाहिए। और अगर हम कोई ऐसा ग्रेन है जिसको हम यहाँ पे प्रोड्यूस नहीं करते तो उसको हम इंपोर्ट करेंगे दूसरी कंट्रियों से। और साथ ही में जो हमारा प्रीवियस ईयर्स का स्टॉक है उसको गवर्नमेंट ग्रेनरीज में होना चाहिए, यानी कि गवर्नमेंट उसको स्टोर करके रखती है आपका स्टोर हाउसेज में। Then आपका आता है एक्सेसिबिलिटी ऑफ फूड, यानी कि जो फूड आइटम्स हैं वो आपके विद इन रीच होनी चाहिए ईच पर्सन के, यानी कि कंट्री में जितने भी लोग हैं उनको आपका हर समय फूड जो है वो अवेलेबल भी होना चाहिए और साथ में एक्सेसिबल भी होना चाहिए। Then अब देखिए फूड अगर अवेलेबल भी है यानी कि स्टॉक भी हमारे पास है और वो मार्केट के अंदर भी है, लेकिन हमारे पास अगर पैसे नहीं होंगे तो हम उसको नहीं खरीद सकते। तो यह आपका आता है थर्ड यहाँ पे dimension, affordability of food. It means that an individual has enough money to buy sufficient safe and nutritious food. तो यहाँ पे तीन मेन डायमेंशन होते हैं, अवेलेबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी एंड अफोर्डेबिलिटी। तो नेक्स्ट हमारा टॉपिक है वाई Food Security, कि Food Security की ज़रूरत आखिर क्यों पड़ती है। तो फ्रेंड्स आपने देखा होगा अपने घरों के अंदर कैसे मदर्स जो हैं वो ग्रेन्स को स्टोर करके रखती है बड़े-बड़े आपका कंटेनर्स में, ताकि हमको कोई भी इमरजेंसी के टाइम पे हमको फूड की शॉर्टेज ना हो या ग्रेन्स की शॉर्टेज ना हो। तो इसी तरीके से पूरी कंट्री के, के लिए भी Food Security यहाँ पे रहती है ताकि कोई भी इंसान हमारी कंट्री में हंगर की वजह से नहीं मरे। तो सिंपल सा है, Food Security is needed in a country to ensure food at all time and also to ensure that no person in a country dies of hunger. तो इसकी Food Security की ज़रूरत पड़ती है हर एक कंट्री को। लेकिन आपने देखा होगा कुछ नेचुरल कैलेमिटी है ऑन Food Security पे जिसका काफ़ी ज़्यादा असर पड़ता है। नेचुरल कैलेमिटी यानी कि जैसे आपका सुनामी है, आपका ड्रॉट है, फ्लड है, अर्थक्वेक है, तो इनकी वजह से Food Security नहीं रहती है, क्योंकि अगर फ्लड है तो हमारा जो प्रोडक्शन है वो उसको डैमेज करेगा। अर्थक्वेक है या आपका लैंडस्लाइड है, ये कई बार रोड्स को ब्लॉक करते हैं ताकि फूड की अवेलेबिलिटी फिर नहीं हो पाती। तो नेचुरल कैलेमिटी तो जो है वो Food Security पे काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करती है। इसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं तो यहाँ पे देखिए अगर कोई ऐसी नेचुरल कैलेमिटी है जो कि काफ़ी ज़्यादा टाइम तक रहती है किसी बड़े एरिया में, तो ये आपका स्टारवेशन की जो सिचुएशन है उसको भी यहाँ पे अकर करती है या उसको भी लेकर के आती है। देन हम यहाँ पे देखते हैं हमारा फैमाइन क्या होता है। तो फैमाइन आपका हम बोलते हैं सिंपली अकाल पड़ने को, यानी कि जब आपको फूड की अवेलेबिलिटी नहीं होती बिकॉज ऑफ पॉवर्टी या बिकॉज ऑफ लो प्रोडक्शन, तो आप famine is a wide spread scarcity of food, यानी कि खाने की कमी होना, कॉज्ड बाय सेवरल फैक्टर, जिसमें आपका वॉर आ जाता है, आपका नेचुरल कोई डिजास्टर हो सकता है, क्रॉप फेलियर हो सकता है और वाइड स्प्रेड पॉवर्टी भी हो सकता है। देन आपका आता है स्टारवेशन। तो स्टारवेशन बोला जाता है a situation where intense suffering और even death caused by lack of food, यानी कि खाने की कमी से जब आपका इंटेंस सफरिंग हो या लोग बीमार पड़ जाएं या इवन उनकी डेथ भी हो सकती है, तो इसको हम बोलते हैं स्टारवेशन। अब यहाँ पे देखिए एक काफ़ी बड़ा यहाँ पे फैमाइन था या अकाल आपका था 1943 में, जिसकी बात होती है, जो जिसको हम द ग्रेट बंगाल फैमाइन के नाम से भी जानते हैं, और ये 1943 में आपका आया था और इसने मेजर इफेक्ट किया था आपका बंगाल के एरिया को, आपका बिहार एंड आपका जो उड़ीसा के एरिया है। तो ये जो तीन यहाँ पे स्टेट्स हैं, जो प्रेजेंट स्टेट्स हैं, इनको इसने इफेक्ट किया था और इसमें आपके अराउंड 30 लाख जो पीपल हैं उनकी डेथ भी हो गई थी। तो ये आपका इसको कई बार पूछा भी जाता है कि ये, ये आपका कब आया था, तो इसका जो आंसर होगा वो होगा 1943। तो यहाँ पे देखिए कुछ रियल यहाँ पे इमेजेज हैं उस टाइम की, कि जिस टाइम पे आपका द ग्रेट बंगाल फैमाइन यहाँ पे पड़ा था। देन आपका आता है who are food insecure people, यानी कि फूड इनसिक्योरिटी किन्हें होती है। सबसे पहले दो लोग बिलो पॉवर्टी लाइन के रहते हैं वो फूड इनसिक्योर हैं। देन आपका डेली वेजेज लेबर जो होते हैं, लैंडलेस फार्मर्स जो होते हैं, इसके अलावा माइग्रेंट जो अपने होम टाउन या अपने देश को छोड़ के किसी दूसरी जगह पे जाते हैं बिकॉज ऑफ नेचुरल डिजास्टर या वॉर की सिचुएशन में भी। अब देखिए ज़रूरी नहीं कि जो बिलो पॉवर्टी लाइन है, माइग्रेंट्स हो या डेली लेबर्स हो, उन्हीं को फूड की शॉर्टेज होती है या वही फूड इनसिक्योर होते हैं। आपने देखा होगा कई बार आपका नेचुरल कैलेमिटी की वजह से जो बिलो अबव पॉवर्टी लाइन है वो भी फूड इनसिक्योर हो सकते हैं, जैसे कि आपका अर्थक्वेक है, लैंडस्लाइड है, फ्लड है, ड्रोट है और आपका अकाल या सिंपली फेमाइन है। तो इसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं हंगर क्या होता है। तो it is a feeling of discomfort और weakness caused by lack of food, यानी कि लैक ऑफ फूड की वजह से अगर आप डिस्कम्फर्ट आप होते हैं, वीकनेस आप फील करते हैं, तो इस फीलिंग को हम सिंपली बोल देते हैं हंगर। तो देन आपके दो यहाँ पे हंगर के टाइप हैं, सीजनल और क्रॉनिक। तो सीजनल क्या होता है, जिसका मेन आपका ये आपका देखा गया है रूरल एरिया में, जहाँ पे आपका फार्म लेबरर्स होते हैं, तो आपको उनको किस कुछ स्पेसिफिक सीजन्स में ही काम मिलता है, तो उसकी वजह से वो ले नहीं पाते हैं, यानी कि वो फूड को अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। इसके अलावा जो क्रोनिक होता है वो इस वजह से होता है, लो इनकम फैमिलीज़ में आपने देखा होगा जहाँ पे इनअवेलेबिलिटी होती है फूड को, वो ना तो बाई कर सकते हैं, इवन सर्वाइवल के लिए भी उनके पास इनफ इनकम नहीं होती है। अब यहाँ पे देखिए हमने समझा कि Food Security क्या है और किस किस को फूड इनसिक्योरिटी होती है।
तो अब हम देखते हैं कि गवर्नमेंट की तरफ से कौन-कौन से यहाँ पे स्टेप लिए गए हैं Food Security को इंश्योर करने के लिए। तो India is aiming at self sufficiency in food grain since independence, a major step towards it is आपका द ग्रीन रेवोल्यूशन। यानी कि इंडिया जो है सिंस जब से हमारा देश आज़ाद हुआ है तब से इंडिया का यही एम रहा है कि इंडिया जो है वो सेल्फ सफिशिएंट बने आपका फूड ग्रेन्स के अंदर। तो इसके लिए पहला जो स्टेप लिया गया था, बड़ा स्टेप, वो आपका था ग्रीन रेवोल्यूशन का। तो इंडिया का जो ग्रीन रेवोल्यूशन है ये स्टार्ट हुआ था लेट नाइनटीन सिक्सटीज़ में और ये आगे जाके आपका कंटिन्यू हुआ था नाइनटीन सेवेंटीज़ के अंदर भी, और ये एक ट्रांसफॉर्मेटिव पीरियड था इंडियन एग्रीकल्चर हिस्ट्री के अंदर। अब इस फूड ग्रीन रेवोल्यूशन की मदद से, जो कि गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था लेट नाइनटीन सिक्सटीज़ में, इसकी मदद से कौन-कौन से फ़ायदे हुए कंट्री को। तो सबसे पहले इससे आपका इंक्रीज्ड एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी, यानी कि एग्रीकल्चर में आपका बूस्ट आया, प्रोडक्टिविटी जो ग्रेन्स की थी वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुई। देन आपका Food Security को इसने आपका इंक्रीज़ किया। देन आपका economic impact on farmers by increasing income, यानी कि इससे पहले तक आपके जो फार्मर्स हैं उनकी इनकम भी कम होती थी, लेकिन आपका ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद सिंपली फार्मर्स की जो इनकम है उसमें भी इंक्रीज़ देखा गया है, क्योंकि यहाँ पे मशीनरी को इन्वॉल्व किया गया था, जो आपकी लेटेस्ट मशीनरी है। इसके अलावा हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स जो थे उनको भी इसमें यूज़ किया गया था। और इसके बाद उस टाइम की जो आपकी प्राइम मिनिस्टर थी आपका इंदिरा गांधी, उन्होंने ऑफिशियली एक यहाँ पे स्टैंप भी रिलीज़ करी थी वीट रेवोल्यूशन के नाम से। तो देखिए ये यहाँ पे स्टैंप है आपका नाइनटीन सिक्सटी सेवेंटीज़ में जो आपका यूज़ होती थी, जिसको आपका प्रिंट किया गया था वीट रेवोल्यूशन के नाम से 1968 के अंदर। तो कई बार ये डेट्स भी पूछी जाती हैं एग्जाम में। देन आपका Food Security system in India. अब देखिए गवर्नमेंट ने ग्रीन रेवोल्यूशन जो था वो तो पहला स्टेप था, लेकिन इंडिया ने Food Security सिस्टम भी यहाँ पे बनाए हैं जिसकी मदद से वो इंश्योर करते हैं कि आपके poorest of the poor people को भी इंडिया में जो है वो उसकी अच्छी अवेलेबिलिटी हो फूड ग्रेन्स की। तो इसके लिए इस सिस्टम के अंदर दो मेन कंपोनेंट हैं या दो मेन इसके पार्ट हैं, जिसमें सबसे पहले बफर स्टॉक आता है और दूसरा है पीडीएस या सिंपली पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। तो बफर स्टॉक क्या होता है या सिंपली स्टॉक क्या होता है? तो बफर स्टॉक सिंपली आपका स्टॉक होता है फूड ग्रेन्स का, जहाँ पे वीट एंड राइस को आपका स्टोर किया जाता है, और ये आपका गवर्नमेंट करती है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया या सिंपली एफसीआई की मदद से। अब यहाँ पे देखिए जितना भी आपका यहाँ पे फूड ग्रेन्स हैं जो कि एफसीआई में आपका स्टोर होता है, उसको सिंपली आपका गवर्नमेंट खरीदती है आपका फार्मर से, जो कि अपने सरप्लस को यहाँ पे आपका सेल करते हैं। और इसको आपका जो गवर्नमेंट है वो मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे आपका खरीदती है, जिसको हम एमएसपी भी कहते हैं। यानी कि पहले से ही आपका जो ग्रेन्स हैं उनको बोने से पहले ही गवर्नमेंट एक प्राइस को अनाउंस करती है, जिसको बाद में गवर्नमेंट किसानों से खरीदती है एमएसपी पे। तो एमएसपी का कई बार फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, तो इसका फुल फॉर्म है मिनिमम सपोर्ट प्राइस। अब देखिए जितना भी स्टॉक गवर्नमेंट जो है वो एफसीआई के अंदर रखती है, उसको गवर्नमेंट जो है वो बाद में सेल करती है इशू प्राइस पे।
तो इशू प्राइस सिंपली आपका मार्केट प्राइस से कम होता है और ये वहाँ सेल करती है जहाँ पे आपकी ज़्यादा ज़रूरत है आपका इनको सेल करने की। तो वहाँ पे गवर्नमेंट इनको सेल करती है सिंपली इशू प्राइसेस की मदद से, जो प्राइस आपका जो है मार्केट प्राइस से कम होता है। देन आपका आ जाता है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। तो आपका जो पीडीएस है इसकी मदद से इंडिया के अंदर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे राशन शॉप्स ओपन हुई हैं, जिनको हम फेयर प्राइस शॉप भी कहते हैं। तो आपने देखा होगा जो आपका राशन शॉप्स होती हैं, गवर्नमेंट राशन शॉप या सिंपली फेयर प्राइस शॉप जिनको बोला जाता है, वो आपको हर एक लोकेलिटी के अंदर, विलेज के अंदर, टाउन्स या सिटीज़ में भी मिल जाएंगी। और इंडिया के अंदर अराउंड आपका 5.5 लाख राशन शॉप्स हैं पूरी कंट्री के अंदर। और इन राशन शॉप्स पे आपने देखा होगा कौन-कौन सी चीज़ें मिलती हैं, वीट है, राइस है, शुगर है और कहीं-कहीं पे केरोसिन ऑयल भी आपको मिलता है। अब यहाँ पे आपका तीन तरीके के कार्ड होते हैं जिससे कि लोगों को ये आपका जो फूड ग्रेन्स हैं इनको आपका डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, जिसमें आपका एक आता है अंत्योदय कार्ड, जिसमें जो आपका पुअरेस्ट ऑफ पीपल के लिए है। देन आपका BPL below poverty line and आपका अबव पॉवर्टी लाइन या सभी के लिए। तो यहाँ पे देखिए सिंपल सा है। तो यहाँ पे फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया ने आपका 14-15 में अपने 15 इयर्स यहाँ पे कंप्लीट किए। राशन शॉप्स आपने देखी होंगी इस तरीके की, और ये आपके कुछ आपके कार्ड होते हैं अलग-अलग कलर के, जो कि आपका एपीएल, बीपीएल या अंत्योदय के अंडर आते हैं। देन कुछ यहाँ पे योजनाएं भी हैं, गवर्नमेंट ने कुछ और स्कीम्स या योजनाओं को भी लॉन्च किया है, जिसमें सबसे पहले हम देखते हैं अंत्योदय अन्न योजना को, या जिसको सिंपली हम ए ए वाई भी कहते हैं। तो इसको लॉन्च किया था दिसंबर 2000 के अंदर और यह है poorest of the poor people के लिए। और इसकी इस स्कीम के अंदर 1 करोड़ लोगों को यहाँ पे जो है बीपीएल फैमिलीज़ को टारगेटेड डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की मदद से आइडेंटिफाई किया जाता है और उनको यहाँ पे आपका जो फूड ग्रेन्स हैं वो दिए जाते हैं। अब इस स्कीम को जो है आगे और एक्सटेंड किया गया था, जिसमें 50 लाख बीपीएल फैमिलीज़ को इसमें जोड़ा गया था 2003 में, और लेटर ऑन अगस्त 2004 में इसमें 50 लाख और जोड़ के टोटल 2 करोड़ कर दिया गया था। तो सिंपल सा है। देन आपका आ जाता है अन्नपूर्णा स्कीम। तो ये स्कीम जो है ये सीनियर सिटीजन्स के लिए है, यानी कि ऐसे लोग जो 60 ईयर से ज़्यादा हैं। तो इसको लॉन्च किया था 2000 में और इसमें 10 केजी ऑफ फूड ग्रेन जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाता है पर मंथ। अब हम देखते हैं role of cooperatives in food security, यानी कि कोऑपरेटिव्स का यहाँ पे Food Security के अंदर क्या रोल है। तो आपने देखा होगा आपका मैं जो कोऑपरेटिव हैं वो भी कई बार मिल करके आते हैं और अपनी अपनी सोसाइटीज़ की मदद से आपका सोसाइटी को अपलिफ्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो आपका रोल है कोऑपरेटिव सोसाइटी का वो क्या है Food Security में। जैसे इसका हम एग्जांपल ले सकते हैं कि आपका तमिलनाडु के अंदर जितने भी फेयर प्राइस शॉप है उसमें से 94% जो है वो यही कोऑपरेटिव्स रन करते हैं। और दिल्ली में आपने मदर डेयरी का नाम सुना होगा, हो सकता है इसके आपने बहुत सारे जो प्रोडक्ट्स हैं वो कंज्यूम भी किए होंगे। तो ये भी आपका वेजिटेबल और मिल्क यहाँ पे सेल करता है, ये भी एक एग्जाम्पल है आपका कोऑपरेटिव का।
इसके अलावा अमूल जो है ये भी एक सक्सेस स्टोरी है कोऑपरेटिव की, जहाँ पे मिल्क प्रोडक्ट आपके बनाए जाते हैं। ये बेसिकली आपका गुजरात से है और कई बार अमूल ने जो आपका स्टार्ट किया इसको हम वाइट रेवोल्यूशन भी बोलते हैं। तो आपने देखा होगा, हो सकता है आपने कभी ना कभी अमूल या मदर डेयरी के कुछ प्रोडक्ट जो हैं उनको कंज्यूम किया होगा। तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर भी खत्म होता है। काफ़ी आसान सा हमारा चैप्टर था Food Security in India. तो ये जो आपके नोट्स हैं ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे और पूरी जो Playlist है उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो नंबर फाइव।